आइपेड प्रो 2021 जो M1 चिप के साथ आता है 12.9 इच लिक्विड रेटीना HDR डिस्प्लेय, व्ल्ड्स पाउरफुल टेबलेट चिप सेट, सूपर पर्फूमेंस एन मनी मोर दोस्तो आज मैं आइपेड प्रो 2021 का अन्बोक्सिंग बताने वाला हूँ और डीटेल रिव्यू पी मैं जल्दी ही अप्लोड करने वाला हूँ मैंना मिलने और आप देख रहे है टेकी स्टीर लेटेस्ट के दिव अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गीवू बद देखने के लिए चैनल को सबस्क्रेब करना ना बूले और बेल आइकोन को दबा के ओल कर दी ताकि आपको लेटेस्ट वोसम टेक अपड प्रांडिंग दी गई है बेक में देखे तो आइपड प्रो 12.9 इच फिफ जनरेशन मैंसन किया गया है और ये वाइफाई वेरियांट है इसमें सेलूलर वेरियांट भी आता है और सेलूलर वेरियांट 5G कनेक्टिवीटी के साथ आता है तो यहां से मेइन बोक्स के प्ला नहीं दी गई है आइपड प्रो के प्लास्टिक व्रेप को हटा लते है तो यहां पे बेक में आइफोन की तरह ही स्क्वेर केमरा मोडियूल दिया गया है सेंटर में एपल की ब्रांडिंग बोटम में मेगनेटिक कनेक्टर दिया है फ्रंट में फ्लेट स्क्रीन देखने को मिल चाती है बेजल्स थोड़ी बड़ी दी गई है क्योंकि यहां पे फ्रंट केमेरा फेस आइडी और दूसरे सेंसर भी दिये गए है और आइपड प्रो हंड्रेट परसंट रिसाइकलेबल अल्यूमिनियम से बना है अब बाकी का बॉस कंटेंट देखते हैं इस बॉक्स म जो 20W की आउटपूट के साथ आता है जो तेजी से आइपड को चार्ज कर देगा इसका डीटेल रियू में जल्दी ही अपलोड करने वाला हूं यह तो सिर्फ अन्बोक्सिंग ही है आइपड प्रो 2021 के स्पेक्स की बात करें तो 12.9 इच की लिक्विड रेटीना XDR डिस्प में भी देखने को मिल जाती है और यह चीप A12Z चीप से यानि पहले के आइपड प्रो की जो चीप थी उससे कंपेर करें तो करीब 50% मोर फास्टर CPU मिलता है और 40% मोर फास्टर GPU मिल जाता है और इसमें अप्टू 2TB स्टोरेज वेरियांट मिल जाता है और साथ में 16GB तक RAM अप्सन भी मिल जाता है और दोस्तो आइपड प्रो 12.9 इच के बेस वेरियांट की जो इंडिया में प्राइज है वो करीब 99,900 है जो वाइफाई वेरियांट है अगर सेलूलर वेरियांट लेते है तो उसकी जो प्राइज है और दो लाग से उपर चली जाती है इसकी जो अ देखने के लिए और अगला giveaway देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले और बेल आइकन को दबा के ओल कर दीजे ताकि आपको लेटेस्ट ओसम टेक अपडेट की नोडविकर सबसे पहले मिल सके जैसे हम नहीं वीडियो अप्लोड करते है तो दोस्तों मिलते करते हैं